देखने को मिली। इनफैक्ट लिस्टिंग के बाद से अब तक का इतिहास अगर आप देखें तो दूसरा ऐसा दिन है जहां पर बड़ा मूव देखने को मिला। आज इंट्राडे में अगर आप देखें तो करीब करीब तेरह परसेंट की तेजी देखने को मिली। इसके अलावा 19 मई 2014 और 28 फरवरी को करीब करीब 14 परसेंट का मूव देखने को मिला था। बहुत बड़ी रैली और अच्छी तेजी यहाँ पर देखने को मिली है। इंट्राडे में अगर आप देखें तो एक सौ सत्तानवे का हाई बना, यानी जनवरी 2020 के बाद पहली बार ये स्टॉक जो है 190 के स्तर को पार किया। और इसके पीछे का कारण ये कि दुनिया भर के बाजारों में अगर आप देखें तो कोयले की कीमतों में बहुत ही बड़ा और मैसिव उछाल देखने को मिला। इनफैक्ट चाइना में अगर आप देखें, जहां से पूरी स्टोरी शुरुआत हुई है, वहां पर जो कोयले की कीमतें पिछले एक साल में तीन गुना बढ़ चुकी है। और इनफैक्ट ऑस्ट्रेलिया में भी अगर आप देखें तो minimum lowest grade of coal की जो कीमतें उसमें भी करीब डेढ़ सौ से दो सौ परसेंट का उछाल देखने को मिला। और इसके पीछे का कारण ये कि चाइना में अगर आप देखो जो पावर, थोड़ी देर पहले वरुण ही आपको बता रहे थे कि किस प्रकार की समस्या जो है इलेक्ट्रिसिटी को लेकर है, पावर शॉर्टेज को लेकर है, तो इसका भी एक असर देखने को मिल रहा है। और दूसरी सबसे बड़ी दिक्कत यह कि चाइना में जो प्रदूषण है वो लगातार बढ़ता जा रहा है और वहां पर जो टारगेट्स हैं वो टारगेट्स अभी काफी दूर हैं एमिशन नॉर्म्स को मीट करने के लिए। तो इसके चलते भी अगर आप देखें तो चाइना चाहकर भी जो सप्लाई वो बढ़ा नहीं सकता है और विंटर सीजन अप्रोच कर रहा है, तो जिसके चलते अगर आप देखें तो इसका एक बड़ा इम्पैक्ट देखने को मिला है। और समस्या बहुत ही गंभीर है चाइना में, जो फिलहाल जो कोल की शॉर्टेज है और इलेक्ट्रिसिटी की जो समस्या है, इसके चलते अगर आप देखें तो करीब करीब चवालीस परसेंट इंडस्ट्रीज पर इसका असर देखने को मिला है। और जिस प्रकार की सुपर साइकिल है, मांग है मेटल्स की, सीमेंट की, इसके चलते भी जो कोयले की आवश्यकता है उसमें काफी बढ़िया वृद्धि देखने को मिली है। देखिए दुनिया भर के बाजारों में तो बड़ी तेजी देखने को मिली रही है, लेकिन अच्छी बात यह कि कोल इंडिया भी जो कीमतें हैं वो बढ़ा रहा है और इनफैक्ट अब तक का सबसे बड़ा प्राइस हाइक अनाउंस हो सकता है कोल इंडिया की तरफ से आया है, क्योंकि 2018 में आखिरी बार कीमतें बढ़ी थी और ऐसा माना जा रहा है कि अब 10 से लेकर 12 परसेंट फेज्ड वाइज जो है कीमतें बढ़ती हुई नजर आएंगी और इसका सीधा असर आपको देखने को मिलेगा कंपनी के फाइनेंशियल्स पर, ईपीएस पर। और अच्छी बात यह है कि ई ऑक्शन रियलाइजेशन, क्योंकि मांग बहुत जबरदस्त है, पावर कंपनीज के पास अभी भी अगर आप देखें तो केवल एक हफ्ते का ही कोयले का भंडार बचा हुआ है, तो ई ऑक्शन के जो रियलाइजेशन प्रीमियम्स हैं उसमें बढ़िया बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। आज बहुत बड़ा मूव आ गया, लेकिन ये स्टॉक अब तक चला नहीं था बिल्कुल। इसके चलते अगर आप देखें तो अभी भी इसके वैल्यूएशंस बहुत ही अट्रैक्टिव हैं। सबसे अच्छी बात यह कि नौ परसेंट की डिविडेंड यील्ड है और सालों से ये जो नौ परसेंट की डिविडेंड यील्ड है अपने आप में बहुत आकर्षक है। कैश प्रति शेयर की वैल्यू देखें तो करीब करीब अट्ठाईस रुपए के आसपास आती है। ईवी एबिटा फोर टाइम्स पर है, बहुत चीप स्टॉक है। और साथ में जो आरओई का ट्रैक रिकॉर्ड है पिछले तीन साल का देखें तो 54 परसेंट के आरओई का ट्रैक रिकॉर्ड है। तो हर लिहाज से अगर आप देखें तो स्टॉक में अब कहीं ना कहीं री रेटिंग की संभावना नजर आ रही है।